सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद pregnancy प्रोसेस कैसा होता है और pregnancy कब होगी, कैसे Prega News टेस्टिंग किट से घर पे ही pregnancy test किया जाता है और उसमें एच सी जी हार्मोन का क्या मतलब है, ये सारी बातें आज आप जानने वाले हो। नमस्कार my dear students, आज के लेक्चर में आपको सिखाऊंगा ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर में implantation टॉपिक। इस टॉपिक को डिटेल में देखने से पहले सेल और माइटोसिस सेल डिवीजन को एक बार समझ लेते हैं। सेल, अब सेल में नॉर्मली एक न्यूक्लियस होता है और एक सेल मेम्ब्रेन होता है। न्यूक्लियस और सेल मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस है उसे कहते हैं साइटोप्लाज्म, और साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनेली होती है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम्स, ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनेली होती है। खैर जो भी हो, अभी हम सेल के बारे में सिर्फ ओवरव्यू देख रहे हैं। तो ये एक सेल है। अब क्या होगा, देखो ये सेल का जो न्यूक्लियस है वो यहाँ पर है और ये सेल मेम्ब्रेन है और बाकी का जो स्पेस है वो साइटोप्लाज्म है। तो इस सेल के न्यूक्लियस के अंदर ये क्रोमोसोम, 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 इस तरह एक लाइन में तेईस क्रोमोसोम्स है। अगर इस न्यूक्लियस में तेईस क्रोमोसोम्स है तो ऐसे सेल को बोलते हैं हैप्लॉइड सेल। नेक्स्ट देखो दूसरा सेल यहाँ पर, ये सेल का न्यूक्लियस है और ये सेल मेम्ब्रेन है और जो बीच में स्पेस दिख रहा है ये साइटोप्लाज्म है। तो इसके न्यूक्लियस में क्रोमोसोम, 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 इधर तेईस क्रोमोसोम, यहाँ पर भी क्रोमोसोम, क्रोमोसोम, इधर तेईस क्रोमोसोम। तो एक एन मतलब कितना होता है तेईस, तो यहाँ पर टू एन मतलब कितना छियालीस क्रोमोसोम। तो इस सेल को बोलते हैं डिप्लॉइड सेल। अब माइटोसिस सेल डिवीजन में क्या होता है, एक डिप्लॉइड सेल है समझो, तो उसका सेल डिवीजन होगा, मतलब माइटोसिस सेल डिवीजन होगा तो दो सेल बनेंगे। तो इसका एग्जैक्टली ये वाला कॉपी बन जाएगा और इसका एग्जैक्टली कॉपी बन जाएगा, मतलब एक सेल का कॉपी बन के दो सेल बन जाते हैं। और ये भी डिप्लॉइड सेल रहेगा, ये भी डिप्लॉइड सेल रहेगा, मतलब माइटोसिस सेल डिवीजन में क्रोमोसोम नंबर चेंज नहीं होते। अगर ये छियालीस क्रोमोसोम का सेल है तो जो कॉपी बन रहा है वो भी छियालीस क्रोमोसोम का सेल ही बनेंगे। And this is a mitosis cell division. ये फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। इस फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में दो ओवरीज होती है, एक ओवरी यहाँ पे और दूसरा ओवरी यहाँ पर। और ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है इसे कहते हैं फॉलोपियन ट्यूब। फॉलोपियन ट्यूब तीन पार्ट से होते हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। ये इनफंडिबुलम, एम्पुला, इस्थमस। और ये इनफंडिबुलम में फिंगर लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है उसे कहते हैं फिम्ब्रिए। और ये है यूटेरस। यूटेरस तीन लेयर से बनी हुई है। जो अंदर का रेड कलर का लेयर दिख रहा है ये एंडोमेट्रियम, दूसरा मायोमेट्रियम, तीसरा पेरीमेट्रियम, और ये सर्विक्स और ये वजाइना। ब्रेन में रहने वाला ये पिट्यूटरी ग्लैंड एल एच यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को ज़्यादा लेवल में रिलीज करता है, तब ये मेच्योर ग्राफियन फोलिकल फट जाती है और इसके अंदर से ये एग रिलीज होकर एम्पुला में आ जाता है। इस प्रोसेस को कहा जाता है ओवुलेशन। अब ये जो मेच्योर ग्राफियन फोलिकल फट जाता है और एग रिलीज होकर यहाँ पर चला जाता है, तो जो भी बाकी का पार्ट यहाँ पर बचा है वो वापस रिफॉर्म होकर एक नया स्ट्रक्चर बनेगा और वो नया स्ट्रक्चर ये है और इसे कहते हैं कॉर्पस ल्यूटियम। और इस कॉर्पस ल्यूटियम को ये एल एच यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन मेंटेन करता है। अब ये ओवुलेशन मेंस्ट्रुअल साइकिल पे डिपेंड करता है। नॉर्मली और बायोलॉजिकली किसी महिला का मेंस्ट्रुअल साइकिल अट्ठाईस या उनतीस डेज का होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे महिलाओं में ये मेंस्ट्रुअल साइकिल अट्ठाईस डेज का नहीं होता है।
कुछ महिलाओं में ये बत्तीस डेज का, किसी में चालीस डेज का, किसी में पैंतीस डेज का मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, क्योंकि हेल्थ केयर ना होने के कारण, टेंशन stress के कारण भी उनके मेंस्ट्रुअल साइकिल पे असर होता है। खैर जो भी हो, अभी के लिए हम एक महिला का मेंस्ट्रुअल साइकिल अट्ठाईस डेज मानते हुए आगे समझते। देखिए मेंस्ट्रुअल साइकिल का मतलब क्या है। अगर किसी महिला को अगर आज के दिन पीरियड आ गया है, यानी कि आज के दिन अगर मेंस्ट्रुएशन हुआ है, तो उनका अगला पीरियड यानी कि अगला मेंस्ट्रुएशन अट्ठाईस डेज के नेक्स्ट डे होगा, यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ डे को होगा। तो उस महिला का मेंस्ट्रुअल साइकिल हो गया अट्ठाईस डेज का। अब मेंस्ट्रुअल साइकिल में चार फेज होते हैं, मेंस्ट्रुएशन, फोलिकुलर फेज इसी को कहते हैं प्रोलिफरेटिव फेज कहते हैं, और ओवुलेशन, और उसके बाद ल्यूटियल फेज इसी को कहते हैं सेकेंडरी फेज। मेंस्ट्रुएशन का मतलब क्या, नॉर्मली पीरियड। पीरियड का मतलब क्या होता है, वजनल ब्लीडिंग, यानी कि वजना से ब्लीडिंग होती है, यानी कि ब्लड निकलता है। वो क्योंकि ये जो एंडोमेट्रियम है ये फट जाता है, टूट जाता है, जिसके कारण यहाँ से ब्लीडिंग होती है, यानी कि ब्लड निकलता है। अगर किसी महिला को अगर आज के दिन अगर पीरियड आ गया है तो आज से लेकर अगले पांच दिन तक ब्लीडिंग होती रहती है, यानी कि ब्लड निकलता रहता है। तो ये मेंस्ट्रुएशन एक से लेकर पांच दिन तक का होता है नॉर्मली। लेकिन कुछ महिलाओं के अंदर चार दिन तक ही ब्लीडिंग होती है। तो मेंस्ट्रुएशन किसी किसी में वैरी होता है, किसी में पांच दिन का, किसी में चार दिन का। तो वो फेज है मेंस्ट्रुएशन फेज। नेक्स्ट है फोलिकुलर फेज। फोलिकुलर फेज में ये ओवरी से ईस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज होती है और वो हार्मोन ये एंडोमेट्रियम को वापस तैयार करती है। जो दिख रहा है रेड कलर का मेम्ब्रेन, यानी कि रेड कलर का लेयर दिख रहा है, उसे वापस तैयार करती है। क्यों तैयार करती है? क्योंकि मेंस्ट्रुएशन में ये टूट जाते तभी तो ब्लीडिंग होती है और उसी को हम पीरियड या मेंस्ट्रुएशन कहते हैं। तो फोलिकुलर फेज में क्या होता है, यहाँ से रिलीज होने वाला ईस्ट्रोजन हार्मोन इसको वापस तैयार कर देता है, मतलब वापस बना देता है। तो फोलिकुलर फेज में एंडोमेट्रियम वापस दोबारा बनता है और बाद में आएगा ओवुलेशन। ओवुलेशन के टाइम पे ये जो एल एच है यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है वो ज़्यादा लेवल में रिलीज होती है, जिसके कारण ये मेच्योर ग्राफियन फॉलिकल फट जाते हैं और यहाँ से एग रिलीज होकर ये एम्पुला में आता है, उसी को कहते हैं ओवुलेशन। अब ये एग रिलीज होके यहाँ चला गया तो बाकी का जो पार्ट यहाँ पर बचा है उसका वापस रिस्ट्रक्चर होके रिफॉर्म होके एक नया स्ट्रक्चर बन जाता है, इसे कहते हैं कॉर्पस ल्यूटियम, और इसको एल एच हार्मोन मेंटेन करता है। और उसके बाद आता है ल्यूटियल फेज, उसी को कहते हैं सेकेंडरी फेज। इस फेज में क्या होता है, ये जो अभी यहाँ पर कॉर्पस ल्यूटियम है ये यहाँ से एक pregnancy हार्मोन को रिलीज करता है जिसे कहते हैं प्रोजेस्टेरोन हार्मोन। और वो हार्मोन क्या करता है, वो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन इस एंडोमेट्रियम को मेंटेन करता है। अब मेंटेन कर रहा है, बना नहीं रहा है, क्योंकि जो फॉलिकुलर फेज है उसमें यहाँ पर ओवरी से ईस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज हुआ था और वो ईस्ट्रोजन हार्मोन एंडोमेट्रियम को बना दिया था। तो अभी ल्यूटियल फेज में ये कॉर्पस ल्यूटियम से रिलीज हो रहा है प्रोजेस्टेरोन हार्मोन, वो एंडोमेट्रियम को मेंटेन करता है और स्ट्रांग बनाता है और प्रोटेक्ट करता रहता है, और वो होता है ल्यूटियल फेज में यानी कि सेकेंडरी फेज में। देखिए ये जो यहाँ पर ये ल्यूटियल फेज है ये स्टार्ट कब हो रहा है, ओवुलेशन होने के बाद, यानी कि फोर्टीन्थ डे को यहाँ से एग एग रिलीज होकर एम्पुला में आ चुका था। ओवुलेशन होने के बाद उसके अगले दिन से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि फिफ्टींथ डे से ट्वेंटी एट्थ डे तक, मतलब चौदह दिन, यानी कि fourteen days fourteen days luteal phase चलेगा और उस वो दिन फिक्स होता है, फोर्टीन डेज फिक्स रहेगा।
क्योंकि चौदह दिन में ये जो एल एच हार्मोन है वो धीरे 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 उसका लेवल कम कर देता है। और आपको मैंने पहले ही कहा था कि ये जो एल एच हार्मोन है ये कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन कर रहा है। तो चौदह दिन के अंदर ये एल एच का लेवल पूरी तरह कम हो जाता है। जब कम हो जाएगा तो कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करने वाला कोई नहीं है। तो ये L H hormone corpus luteum को मेंटेन कर रहा था, अब जो मेंटेन करने वाला एल एच का लेवल है वही कम हो गया, तो इसे मेंटेन करने वाला कोई नहीं है, तो फिर ये मर जाएगा। अगर ये मर जाएगा तो इससे रिलीज होने वाला प्रोजेस्टेरोन हार्मोन वो भी बंद हो जाएगा। अगर प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बंद हो जाता है तो एंडोमेट्रियम को प्रोटेक्ट करने वाला, मेंटेन करने वाला कोई नहीं रहेगा। तो अगले ट्वेंटी एट्थ डे को ये कॉर्पस ल्यूटियम मर जाता है और कोई प्रोजेस्टेरोन हार्मोन नहीं है, तो ये एंडोमेट्रियम को मेंटेन करने वाला कोई नहीं रहेगा, तो अभी एंडोमेट्रियम कमजोर हो जाता है, वीक हो जाता है। और अगले ट्वेंटी नाइन्थ डे को ये एंडोमेट्रियम फट जाते और फिर से वजाइनल ब्लीडिंग होती है, जिसे आप कहते हो मेंस्ट्रुएशन। तो आप समझ गए होंगे। फिर मेंस्ट्रुएशन हुआ, फिर आगे जाके फोलिकुलर फेज होगा, फिर से एंडोमेट्रियम बनेंगे, फिर आगे जाके ओव्यूलेशन होगा, मतलब एग रिलीज होगा, फिर आगे जाके ल्यूटियल फेज होगा, जैसा भी मैंने बताया था। इस तरह ये मेंस्ट्रुअल साइकिल चलता रहता है। तो याद रखना ये जो ल्यूटियल फेज है वो फोर्टीन डेज का फिक्स होता है, क्योंकि कॉर्पस ल्यूटियम चौदह दिन तक जिंदा रह सकता है, उसके बाद वो मर जाएगा। तो ये मेंस्ट्रुअल साइकिल में ल्यूटियल फेज का टाइम पीरियड फिक्स है फोर्टीन डेज। अब देखो ये वाला टाइम पीरियड फिक्स नहीं बता सकते, ये चेंज हो सकता है। इसलिए कभी भी अगर आपको ओवुलेशन का टाइम निकालना है, यानी कि ओवुलेशन डे निकालना है, तो जो भी मेंस्ट्रुअल साइकिल है उस मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम में लास्ट के फोर्टीन डेज आप माइनस कर दीजिए, तो उससे पहले का जो दिन आता है उस दिन को ये ओवरी एग रिलीज करके एम्पुला में भेजती है। तो देखिए यहाँ पर पूरे कितने दिन का साइकिल है, अट्ठाईस डेज। इस अट्ठाईस में से अगर मैं फोर्टीन डेज माइनस कर देता हूँ तो आता है ये फोर्टीन्थ। इस फोर्टीन्थ डे को ये ओवरी एग रिलीज करके एम्पुला में भेज रही है। अब जो एग रिलीज होकर यहाँ पर एम्पुला में आए वो चौबीस आवर्स के लिए जिंदा रहेगा। अगर चौबीस आवर्स में कोई भी एक स्पर्म यहाँ से जाके अगर एग से मिलेगा तो फर्टिलाइजेशन होगा और आगे pregnancy का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। अगर चौबीस आवर्स में कोई स्पर्म जाके एग से नहीं मिलेगा तो कोई फर्टिलाइजेशन नहीं होगा और कोई pregnancy का प्रोसेस शुरू नहीं होगी। तो मान लीजिए कि जिस दिन एग रिलीज होकर यहाँ पर एम्पुला में आए उस दिन अगर यहाँ पर सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा तो ये मेल का पेनिस है, यहाँ से सीमेन रिलीज होंगे जिसमें स्पर्म होते हैं, तो ये स्पर्म जाके एग से मिलेंगे, फर्टिलाइजेशन होगा और आगे pregnancy का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। अब जो मेल का स्पर्म है वो फीमेल के बॉडी में दो दिन तक जिंदा रहता है। तो जिस दिन एग रिलीज होके जिस दिन एग रिलीज होके एम्पुला में आया है उसके दो दिन पहले अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ रहेगा तो भी मेल का स्पर्म यहाँ से निकलेंगे, एग से मिलेंगे, फर्टिलाइजेशन करेंगे और आगे pregnancy का प्रोसेस शुरू होगा। मतलब कहना ये चाहता हूँ कि मान लीजिए कि अगर ये एग रिलीज होके आज के दिन यहाँ पर आए, मतलब आज एग रिलीज होके यहाँ पर एम्पुला में आए, तो आज के दिन या दो दिन पहले यानी कि कल या परसों, अगर इन दिनों में सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ रहेगा तो मेल का स्पर्म यहाँ से निकलेंगे, एग से मिलेंगे, फर्टिलाइजेशन करेंगे और आगे pregnancy का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। अगर इन दिनों में कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ तो कोई भी स्पर्म यहाँ नहीं रहेंगे और कोई स्पर्म जाके एग से नहीं मिलेगा और कोई फर्टिलाइजेशन नहीं होगा और कोई pregnancy नहीं होगी।
तो बात तो सिंपल है, यहाँ पर हमें दो केसेस देखने को मिल रहा है। केस नंबर वन ये है कि यहाँ से कोई स्पर्म नहीं जाएंगे और कोई भी वहाँ पर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा और pregnancy नहीं होगी। केस नंबर टू ये है कि स्पर्म यहाँ से जाएंगे, एग से मिलेगा, फर्टिलाइजेशन होगा और आगे pregnancy होगी, तो फिर वो pregnancy कैसे होगी, इन दोनों को समझना पड़ेगा। तो पहले केस वन देख लेते कि अगर स्पर्म वहाँ पर नहीं गया और एग से नहीं मिला, फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, pregnancy नहीं हुई, तो फिर क्या होगा, उसको हम समझ लेते। मान लीजिए कि इन तीन दिन में, यानी कि जिस दिन एग रिलीज हुआ है उस दिन और इससे दो दिन पहले कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ, तो कोई स्पर्म यहाँ से जाएंगे नहीं और कोई एग से नहीं मिलेगा, तो कोई फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। लेकिन ये बात इस कॉर्पस ल्यूटियम को नहीं पता। अब जो एग रिलीज होकर यहाँ पर गया है वो फोर्टीन्थ डे को गया है, तो पंद्रहवां दिन से यानी कि फिफ्टींथ डे से ट्वेंटी एट डे तक कौन सा फेज चलने वाला है, ल्यूटियल फेज, जिसे सेकेंडरी फेज कहा जाता है। अब ल्यूटियल फेज में क्या करता है ये कॉर्पस ल्यूटियम, ये सोच के रखा है जब यहाँ से एग रिलीज होके यहाँ चला गया तो कॉर्पस ल्यूटियम ये सोच लेता है कि अब एग रिलीज होके एम्पुला में गया है तो वहां पर स्पर्म से मिल लेगा और स्पर्म और एग दोनों मिलने के बाद एक नया सेल बनेगा जिसे कहते हैं जाइगोट, और वो जाइगोट सेल अल्टीमेटली सात दिन के बाद यहाँ पर यूटेरस में आने वाला है और यहाँ आके बेबी का डेवलपमेंट करेगा, यानी कि pregnancy शुरू होगी। ये सोचकर ये कॉर्पस ल्यूटियम pregnancy हार्मोन को रिलीज करता है जिसे कहते हैं प्रोजेस्टेरॉन। ये प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन को रिलीज करता रहता है और वो प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन क्या करता है, ये एंडोमेट्रियम को मेंटेन करता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है। ये सोच के कि जब बेबी यहाँ पर आएगा, डेवलपमेंट होगा, तो बेबी को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, ये सोचकर यहाँ पर प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन ये एंडोमेट्रियम को मेंटेन करता रहता है और साथ में वो प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन इस एंडोमेट्रियम के ऊपर एक्ट करता है, तब ये एंडोमेट्रियम यहाँ से बहुत सारे एक ग्लाइकोजन को सीक्रेट करते हैं। और ग्लाइकोजन क्या है, ग्लाइकोजन को सीक्रेट करता रहता है, मतलब ग्लाइकोजन एक न्यूट्रिशन, एक फूड है। ये सोच के कि जब बेबी यहाँ पर आएगा तो बेबी का डेवलपमेंट होगा, तो बेबी को न्यूट्रिशन देना पड़ेगा, ये सोचकर यहाँ पर ग्लाइकोजन को भी रिलीज करवाता है एंडोमेट्रियम से। कौन? Progesterone hormone. और याद रखना ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है ये एस्ट्रोजन को भी रिलीज करता है और प्रोजेस्टेरोन को भी रिलीज करता है, बट यहाँ पर ज़्यादा इफेक्टिव काम किसका है, प्रोजेस्टेरोन का होता है। तो ये होता रहता है। अब देखिए, अब ये होगा ज़रूर, लेकिन ये सोच के रखा है ये कॉर्पस ल्यूटियम, बट सच्चाई तो ये है कि यहाँ से कोई स्पर्म गया ही नहीं है और कोई एग से मिला ही नहीं है, तो उनका मुलाकात ही नहीं हुआ है, तो pregnancy का तो कोई चांस ही नहीं है। लेकिन ये बात कॉर्पस ल्यूटियम नहीं जानता है और ये हर बार कॉर्पस ल्यूटियम यही करता है कि जैसे ही एग रिलीज होके यहाँ चला गया तो उसके अगले दिन से ये ल्यूटियल फेज में वो यही करता रहता है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन को रिलीज करता रहता है, एंडोमेट्रियम को मेंटेन कराता रहता है। बट प्रॉब्लम ये है कि स्पर्म नहीं गया है।
लेकिन आपको पता है कि ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है इसका कितना दिन का लाइफ टाइम है, फोर्टीन डेज का लाइफ टाइम है, क्योंकि ये फोर्टीन डेज में उसे मेंटेन करने वाला ये एल एच का लेवल पूरी तरह कम हो जाता है। अब कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करने वाला कौन है, एल एच यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। जब उसका लेवल ही पूरी तरह कम हो जाता है और अट्ठाईस डे को पूरा कम हो जाता है तो इसे मेंटेन नहीं कर पाएगा वो। अगर इसे मेंटेन नहीं कर पाएगा तो कॉर्पस ल्यूटियम मर जाएगा। अगर कॉर्पस ल्यूटियम मर जाएगा तो यहाँ से रिलीज होने वाला प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बंद हो जाएगा। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन अगर बंद हो जाता है तो फिर एंडोमेट्रियम कोई मेंटेन नहीं कर पाएगा और एंडोमेट्रियम कमज़ोर पड़ जाता है, फिर बाद में शेड हो जाता है, फट जाता है, फिर ब्लीडिंग होती है यानी कि वजनल ब्लीडिंग होती है जिसे हम कहते हैं मेंस्ट्रुएशन। तो एक बात समझ लो, पहला मेंस्ट्रुएशन फर्स्ट डे को आया, उसके बाद अट्ठाईस डे तक तो चल ही रहा था, उनतीस डे को दूसरा मेंस्ट्रुएशन आ गया, मतलब दूसरा पीरियड आ गया। तो इन बीच में पीरियड हो रहा है यानी कि ब्लीडिंग हो रहा है, इसका मतलब बात साफ है यहाँ पर कोई pregnancy नहीं हुई है। अगर pregnancy हुई होती यानी कि कोई स्पर्म जाके एग से मिला होता, फर्टिलाइज हुआ होता और pregnancy हुआ होता तो यहाँ से ब्लीडिंग नहीं होता, क्योंकि ये एंडोमेट्रियम नहीं फटते। एंडोमेट्रियम को फटना नहीं पड़ेगा क्योंकि बेबी को प्रोटेक्ट करने का काम यही करते हैं, तो यहाँ पर पीरियड नहीं होता। तो बात सिंपल है, पीरियड हो रहा है मतलब कोई pregnancy नहीं है। ये हमारा केस वन था। अब हम केस टू को समझते। अगर यहाँ से स्पर्म जाए और सच में एग से मिले, फर्टिलाइज होगा, तो फिर आगे क्या होगा और उसको हम जरा डिटेल में समझ लेते हैं। जब ये एग रिलीज होकर यहाँ पर एम्पुला में आ गया, उस दिन या उससे दो दिन पहले अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ तो यहाँ से मेल का स्पर्म जाएगा और इस एग से मिलेगा और फर्टिलाइज करेगा। तो आगे प्रोसेस कैसा होता है देख लेते। लेकिन सबसे पहला देखिए, यहाँ से जो भी एग रिलीज होकर यहाँ पर आए उसके स्ट्रक्चर को ज़रा समझ लेते। देखो जो एग यहाँ से रिलीज होकर यहाँ आया है वो एग ये है। तो ये जो दिख रहा है यहाँ पर ये blue कलर का सेल दिख रहा है, उसी को ओवम सेल कहते हैं या एग सेल कहते हैं। और वो सेल का ये न्यूक्लियस है यहाँ पर दिख रहा होगा। देखिए ये जो सेल है ये हैप्लॉइड सेल है और इसके सराउंडिंग में जो ग्रीन कलर का लेयर दिख रहा है वो जोना पेलुसिडा है और उसके सराउंडिंग में जो रेड सेल्स के लेयर दिख रहा है वो है कोरोना रेडिएटा। और उसके कांटेक्ट में यहाँ से आने वाला स्पर्म, इधर से निकल के जो स्पर्म इधर आया है वो स्पर्म एग से कांटेक्ट में आया है। तो स्पर्म का ये हेड है और हेड के अंदर ये न्यूक्लियस है और ये एक्रोसोम है। ये acrosome hyaluronidase and acrosin enzyme को रिलीज करता है और रिलीज करके ये एग सेल के सराउंडिंग में रहने वाला कोरोना रेडिएटा को तोड़ देता है। तोड़ के फिर वो अंदर जोना पेलुसिडा में घुसेगा और उसके अंदर घुस के वो सीधा अंदर आ जाएगा और इसको कहते हैं फर्टिलाइजेशन। अब स्पर्म अंदर आ गया, अंदर आने के बाद उसके अंदर रहने रहने वाले न्यूक्लियस निकल के यहाँ पर इस सेल के अंदर आ जाएगा, यानी कि एग सेल में वो रिलीज हो जाएगा। तो अब ये स्पर्म का न्यूक्लियस है जो वो भी हैप्लॉइड न्यूक्लियस है, यानी कि हैप्लॉइड सेल का न्यूक्लियस है वो, और ये है हैप्लॉइड न्यूक्लियस। अब ये दोनों हैप्लॉइड न्यूक्लियस मिलके डिप्लॉइड न्यूक्लियस बन जाएगा और ये एग सेल अब बन जाएगा डिप्लॉइड सेल।
और उसके ऊपर जो सराउंडिंग में जोना पेलुसिडा है वो वैसा का वैसा ही रहेगा। देखो सब जगह पे जोना पेलुसिडा वैसा ही है, सिर्फ कोरोना रेडिएटा टूट गया है और जोना पेलुसिडा का वैसा का वैसा ही है। अब जो यहाँ पर सेल बन गया इसे कहते हैं जाइगोट सेल, या इसे को बोलते हैं टोटीपोटेंट सेल। टोटीपोटेंट सेल मतलब ऐसा सेल जिसके पास इतनी कैपेसिटी है कि वो एक न्यू ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस कर सकता है। तो ऑब्वियसली यहीं से बेबी का फॉर्मेशन होने वाला है, तो ये सेल एक न्यू ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करने वाला है। फिर आगे जाके ये जो अंदर का जाइगोट सेल है अब उसका माइटोसिस सेल डिवीजन होगा। तो आपको पता है माइटोसिस सेल डिवीजन में सेल का जस्ट कॉपी बनता है, क्रोमोसोम नंबर में कोई चेंजेस नहीं होता है। तो इसका माइटोसिस सेल डिवीजन होके दो स्टेज बन जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर एक सेल है, इधर एक सेल है। अब ये जो सेल है ये यहाँ पर डिवीजन होके माइटोसिस डिवीजन होके बन गए, तो इस स्टेज को बोलते हैं क्लीवेज स्टेज, क्योंकि एक्चुअल में ये जो यहाँ पर जाइगोट सेल है वो टूट के सिर्फ दो बन जाते हैं, मतलब ये जो नए सेल बने वो बहुत छोटे होते हैं एज कम्पेयर टू इस सेल से। डायग्राम में थोड़ा अलग लग रहा होगा बट ये छोटे सेल्स होते हैं दोनों। तो इस स्टेज को बोलते हैं क्लीवेज। फिर आगे जाके इनका माइटोसिस होगा, तो अगर ये सेल का माइटोसिस होगा तो इससे दो सेल बन जाएंगे, ये सेल का माइटोसिस होगा तो इससे दो बन जाएंगे। मतलब बात सिंपल है, ये दो सेल का चार सेल बन जाएंगे और जोना पेलुसिडा तो वैसा का वैसा ही रहेगा। तो इस स्टेज को बोलते हैं embryo, और जो यहाँ पर अंदर के सेल है इसे कहते हैं ब्लास्टोमियर्स। तो इस तरह embryo स्टेज में चार ब्लास्टोमियर है, एक दो तीन चार, ये चार ब्लास्टोमियर है। फिर आगे जाके इन चार का माइटोसिस सेल डिवीजन होगा, फिर आठ बनेगा, फिर उनका डिवीजन होगा और सोलह बनेगा। इस तरह दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, इस तरह डिवीजन होता ही रहता है। तो जब वो आठ से लेके सोलह ब्लास्टोमियर्स अंदर रहेंगे तब उस स्टेज को बोलते हैं मोरुला, और जोना पेलुसिडा तो वैसा का वैसा ही रहेगा। और ये सारा प्रोसेस हो कहाँ रहा है, वो यहाँ पर नहीं हो रहा है, वो एम्पुला में हो रहा है, क्योंकि एग एम्पुला में था और स्पर्म जाके एग से एम्पुला में मिला है। तो ये सब कुछ कहाँ पर हो रहा है, एम्पुला में हो रहा है। आपको पता है ये इनफंडिबुलम है, ये एम्पुला वाला स्पेस है और ये इस्थमस है, तो ये एम्पुला में हो रहा है। देखिए जब यहाँ पर स्पर्म एग के कांटेक्ट में आया तो फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, उसके बाद जाइगोट सेल बन गया, उसके बाद यहाँ पर माइटोसिस होके क्लीवेज बन गया, फिर आगे जाके embryo बनेगा, फिर आगे जाके मोरुला बनेगा। अब ये मोरुला धीरे धीरे करते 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 चौथे दिन यानी कि फोर्थ फोर्थ डे को ये यूटेरस में आएगा। फोर्थ डे मतलब कभी, जिस दिन देखो एग कब रिलीज हुआ है, फोर्टीन्थ डे को एग रिलीज हुआ है, मतलब ओव्यूलेशन फोर्टीन्थ डे को हो गया, तो इस दिन एग यहाँ पर आ गया। जब ये स्पर्म जाके एग से मिलने के बाद चौथे दिन वो मोरुला यहाँ पर यूटेरस में आएगा। तो जब चौथे दिन मोरुला यहाँ पर आएगा तो मोरुला के अंदर रहने वाला जो ब्लास्टोमेयर्स है उनके नंबर अभी हंड्रेड्स में हो जाएंगे। जब वो यहाँ पर था तभी सोलह तक ही था, लेकिन यहाँ पर आते आते हंड्रेड्स ऑफ ब्लास्टोमेयर इस मोरुला में हो जाएंगे। फिर पांचवा दिन यानी कि फिफ्थ डे अब अंदर रहने वाला जो ये ब्लास्टोमेयर्स है उनका कुछ इस तरह का अरेंजमेंट हो जाता है। अब जो भी अरेंजमेंट यहाँ पर हुआ है उसको मैंने यहाँ पर दिखा है। देखिए कुछ ब्लास्टोमेयर ऐसे साइड साइड में अरेंजमेंट कर लिए, तो कुछ ब्लास्टोमेयर बीच में ऐसे गुच्छा जैसा बना दिया है। ये जो गुच्छा जैसा दिख रहा है इन ब्लास्टोमेयर के स्ट्रक्चर को कहा जाता है embryo ब्लास्ट कहा जाता है, या फिर इसी को इनर सेल मास भी कहा जाता है। और जो साइड साइड में ये जो ब्लास्टोमेयर का अरेंजमेंट हुआ है इस स्ट्रक्चर को कहते हैं ट्रोपोब्लास्ट।
अब सवाल ये है कि ये इस तरह का अरेंजमेंट किए ही क्यों? वो इसलिए जब वो यहाँ पर आ जाते तो आपको पता है कि ओवुलेशन हुआ फोर्टीन्थ डे, तो उसके बाद क्या होने वाला ल्यूटियल फेज। तो ल्यूटियल फेज में आपको ये पता है कि कॉर्पस ल्यूटियम से क्या रिलीज हो रहा है, प्रोजेस्टेरॉन रिलीज हो रहा है, और वो प्रोजेस्टेरॉन एंडोमेट्रियम पे एक्ट करके ग्लाइकोजन को रिलीज करा रहा है। तो ग्लाइकोजन क्या है, न्यूट्रिशन है। तो न्यूट्रिशन को अंदर स्टोर करने के लिए इस तरह का वो जगह बना लेता है। और देखो अभी जो बीच में खाली स्पेस दिख रहा है, इस जगह में यहाँ से रिलीज होने वाले जो ग्लाइकोजन रिलीज होके आते हैं वो ग्लाइकोजन यहाँ पर स्टोर्ड हो जाएगा, मतलब ये स्पेस में भर जाएगा। तो इस तरह यहाँ पर ये वाले स्पेस में वो सारा का सारा ग्लाइकोजन भर जाएगा। अब इसे कहते हैं ब्लास्टोसील कहा जाता है। ये जो स्पेस है जहाँ पर ग्लाइकोजन भर गया है उसे कहते हैं ब्लास्टोसील, और इस स्टेज को बोलते हैं ब्लास्टोसिस्ट, और इसको ब्लास्टुला भी कहा जाता है। मतलब ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है इसे ब्लास्टोसिस्ट कहते हैं और इस स्टेज को ब्लास्टुला भी कहा जाता है। तो देखो अब ब्लास्टोसिस्ट यहाँ बन गया पांचवें दिन। अब छठवें दिन क्या होगा, यानी कि सिक्स्थ डे को क्या होगा, ये अंदर रहने वाला जो ट्रोपोब्लास्ट है वो ट्रोपोब्लास्ट एंजाइम को रिलीज करते हैं। एंजाइम को रिलीज करके उनके साइड में जो दिख रहा है ये जोना पेलुसिडा, अब उसको तोड़ देंगे। तो तोड़ के वो बाहर आ जाते इस तरह। तो ये सिक्स्थ डे को ये अंदर बाहर रहने वाले जोना पेलुसिडा को तोड़ दिया और बाहर की तरफ आ जाता है सिक्स्थ डे को। और आगे जाके फिर सेवेंथ डे को क्या करते, ये फिर से एंजाइम को रिलीज करते। एंजाइम रिलीज करके ये जो आपको यहाँ पर दिख रहा है इसको तोड़ देते, यानी कि एंडोमेट्रियम को तोड़ देते। एंडोमेट्रियम को तोड़कर अब ये ब्लास्टोसिस्ट अंदर आ जाएंगे, मतलब यहाँ पर आके भर जाएंगे। इस तरह वो अरेंजमेंट कर लेंगे। अब आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा, देखो इस इस तरह का अरेंजमेंट वो कर लेंगे। तो कुछ एंजाइम को रिलीज करेंगे और एंडोमेट्रियम को तोड़ के एंडोमेट्रियम के अंदर घुस जाएंगे। अब वापस ये जो टूट गया ये एंडोमेट्रियम को बनाना पड़ेगा। तो आपको पता है अभी हो कहाँ रहा है, ओवुलेशन के बाद हो रहा है। तो ये कौन सा फेज है, ल्यूटियल फेज। तो ल्यूटियल फेज में क्या होता है, ये कॉर्पस ल्यूटियम प्रोजेस्टेरॉन को रिलीज कर रहा है और ईस्ट्रोजन को रिलीज कर रहा है। और आपको पता है ईस्ट्रोजन क्या करती है, एंडोमेट्रियम को बना देती है। तो वो ईस्ट्रोजन एंडोमेट्रियम को वापस यहाँ से बना देती है। क्लियर। अब जो भी अंदर ये ब्लास्टोसिस्ट आ चुका है वो कभी हो रहा है, वो हो रहा है सेवेंथ डे को ये काम हो रहा है। तो सेवेंथ डे को एंडोमेट्रियम में वो एंट्री कर दिया, यानी कि घुस गया, और इसी को बोलते हैं implantation. तो ये जो अभी था जाइगोट सेल वो डेवलप होते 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 फाइनली वो बन गया ब्लास्टोसिस्ट, और वो ब्लास्टोसिस्ट इस एंडोमेट्रियम में घुस गया, इम्प्लांट हो गया। इसी को बोलते हैं implantation. And now this cell is called implanted cell. तो ये इम्प्लांटेड सेल है। अब जो ये इम्प्लांटेड सेल है, यानी कि जो ब्लास्टोसिस्ट एंडोमेट्रियम में घुस गया है, अब आगे जाके वो बेबी का डेवलपमेंट करेगा। तो एक्चुअल में बेबी का डेवलपमेंट करने के लिए ईस्ट्रोजन हार्मोन की जरूरत पड़ती है और एंडोमेट्रियम को मेंटेन करने के लिए प्रोजेस्टेरॉन की जरूरत पड़ती है। तो ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन इस वक्त कौन रिलीज कर रहा है, ये कॉर्पस ल्यूटियम रिलीज कर रहा है, क्योंकि अब ये कौन सा फेज है, ल्यूटियल फेज है। तो ल्यूटियल फेज में ये कॉर्पस ल्यूटियम ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन को रिलीज करता रहता है।
अब देखो आपको पता है कि ये ल्यूटियल फेज है, क्योंकि ये एक रिलीज हुआ था यहाँ से कभी फोर्टीन्थ डे को हुआ था, तो फोर्टीन डे के बाद देखो फिफ्टीन से ले लो, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, यानी कि सात दिन तो यहाँ से लेके यहाँ तक हो रहा है। तो ट्वेंटी वन या ट्वेंटी टू डेज को ये इम्प्लांटेड सेल यहाँ हो गए। तो उसके बाद बचा कितना, और अभी सात दिन बचेंगे। तो सात दिन के बाद ये एल एच का लेवल पूरी तरह कम हो जाएगा। अगर एल एच का लेवल कम हो गया, एल एच इस कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन कर रहा था, तो जिस कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करने वाला एल एच का लेवल अगर कम हो जाएगा तो कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन कौन करेगा? अगर कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन नहीं करेंगे तो वो मर जाएगा। अगर वो मर जाएगा तो वहां से कोई ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन रिलीज ही नहीं होगा, और अगर ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन रिलीज नहीं होगा तो बेबी का डेवलपमेंट करने के लिए ईस्ट्रोजन की जरूरत है और एंडोमेट्रियम को मेंटेन करने के लिए प्रोजेस्टेरोन की जरूरत है। तो अगर वहां से रिलीज नहीं होगा तो फिर ये बेबी का डेवलपमेंट कैसे होगा और कैसे यहाँ का आगे, आगे का प्रोसेस होगा। इसलिए आठवां दिन यानी कि सात दिन हो गया, अब एट्थ डे, एट्थ डे को ये जो अंदर का इम्प्लांटेड सेल है वो एच सी जी हार्मोन को रिलीज करता है, यानी ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन को रिलीज करता है। ये हार्मोन क्या करता है उसके बारे में ज़्यादा देखते हैं। देखो यहाँ पर सात दिन हो गए, अब अगले सात दिन तक ये एल एच कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करेगा और कॉर्पस ल्यूटियम ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन को रिलीज करेगा और ईस्ट्रोजन बेबी का डेवलपमेंट करेगा, एंडोमेट्रियम को प्रोजेस्टेरोन मेंटेन करेगा। ये चलेगा अगले सात दिन तक, लेकिन उसके बाद तो वो मर जाएगा। उसके बाद तो ये एल एच का लेवल कम हो जाएगा और ये मर जाएगा। अगर ये मर जाएगा तो पूरा काम बिगड़ सकता है। इसलिए इसको मेंटेन करने के लिए आठवें दिन ये इम्प्लांटेड सेल एच सी जी को रिलीज करता है और ये एच सी जी हार्मोन ये बताता है कि कंफर्म pregnancy हो गई है। अब pregnancy कंफर्मेशन दिखाने के लिए एच सी जी हार्मोन ही इसका रिप्रेजेंटेशन है। इसलिए आपको देखो प्रेगा प्रेगा न्यूज़ किट के प्रेगा न्यूज़ किट का इस्तेमाल करके हम एच सी जी हार्मोन से चेक करते हैं कि pregnancy है या नहीं है, और उसमें एच सी जी हार्मोन को ही दिखाया जाता है। अब वो कैसा चेक करते हैं मैं आपको आगे समझाऊंगा, लेकिन अभी के लिए देखिए जो एच सी जी हार्मोन यहाँ से रिलीज हो गया है, ये एच सी जी हार्मोन इस कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करेगा और अगले तीन महीने तक ये H C जी हार्मोन कॉर्पस ल्यूटियम को मेंटेन करेगा और तीन महीने तक ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो ईस्ट्रोजन को रिलीज करेगा, प्रोजेस्टेरोन को रिलीज करेगा और ईस्ट्रोजन बेबी का डेवलपमेंट करेगा और प्रोजेस्टेरोन एंडोमेट्रियम को मेंटेन करेगा। तीन महीने के बाद जो अंदर का ट्रोफोब्लास्ट है वो क्या करेंगे, वो डेवलप होते होते प्लाजेंटा में कन्वर्ट हो जाएगा और बाद में वही प्लाजेंटा ईस्ट्रोजन तैयार करना शुरू कर देगा और फिर वो प्लाजेंटा बेबी को आगे और डेवलपमेंट कराता रहेगा। इसलिए ये प्रोसेस होता है एट्थ डे को, यानी कि एच सी जी हार्मोन रिलीज होता है और जो एच सी जी हार्मोन रिलीज हो रहा है यही बताता है कि pregnancy कंफर्म्ड है करके। और उसे कैसे टेस्ट करते हैं मैं आपको समझाता हूँ। देखो नॉर्मली आप प्रेगा न्यूज़ पैक अगर ओपन करोगे तो उसके अंदर आपको तीन चीज़ें मिलेगी। सबसे सबसे पहला टेस्टिंग किट जिसमें pregnancy test किया जाता है, और दूसरा एक ड्रॉपर जिसे यूरिन यूरिन को ड्रॉप करते हैं, और तीसरा आपको एक सिलिका ग्रैनुला का पाउच मिलता है, वो अगर कहीं पर अगर आप एक्स्ट्रा यूरिन गिर जाएगा तो उसको साफ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
अब जो यहाँ पर प्रेगा न्यूज़ प्रेगा न्यूज़ पैक को ओपन करोगे तो जो टेस्टिंग किट आती है उसका डायग्राम मैंने यहाँ पर निकाला है, वो कुछ इस तरह दिखता है। उसके ऊपर देखिए यहाँ पर एक गोल गोल स्ट्रक्चर रहेगा जो सैंपल वेल कहा जाता है, उसको एस से दिखाया गया है। और दूसरा वाला ये रिजल्ट विंडो है जहाँ पर सी और टी से दिखाया गया है, तो this is a result window. और तीसरा यहाँ पर एच सी जी हार्मोन का लेवल दिखाया जाता है, मतलब ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन ये हार्मोन का नाम है, उसका लेवल इस लाइन में शो करता है और उसे कहते हैं एब्जॉर्बेंट पेपर। अब क्या करोगे, नॉर्मली जो यूरिन है वो यूरिनरी ब्लैडर में कम से कम तीन से लेकर चार घंटा स्टोर रहना चाहिए, वही बेस्ट होता है। देखिए अगर मान लीजिए मेरा अगर नॉर्मली अगर देखा जाए तो अगर यूरिन को कलेक्ट करना है तो सुबह का टाइम कर लीजिए, क्योंकि जो भी महिला है जो भी फीमेल है वो रात को सो जाती है, सोने के बाद एटलीस्ट तीन चार घंटे का नींद तो पूरा करेगी। तो तीन चार घंटे के बाद अगर वो उठती है तो उनके यूरिनरी ब्लैडर में जो यूरिन है उसे अगर वो कलेक्ट कर लेती है तो रिजल्ट परफेक्ट मिलेगा। तो अब मान लीजिए वो यूरिन को कलेक्ट कर ली और बाद में ड्रॉपर से तीन ड्रॉप इसके अंदर डाल दिया, यानी कि सैंपल वेल में डाल दिया। डालने के बाद पाँच मिनट वेट कीजिएगा। पाँच मिनट वेट करने के बाद ये जो रिजल्ट विंडो दिख रहा है वहाँ पर सी और टी लिखा हुआ है। तो अगर सी पे एक पिंक लाइन आती है और टी पे भी पिंक लाइन आती है, यानी कि अगर आपको दो पिंक लाइन दिख रही है सी और टी पे, तो इसका मतलब ये है कि प्रेग्नेंट है, यानी कि pregnancy पक्का है। और अगर मान लीजिए टी पे नहीं आ रहा है और सिर्फ सी पे आपको पिंक लाइन दिखती है तो इसका मतलब ये है कि प्रेग्नेंट नहीं है, यानी कि pregnancy नहीं हुई है। अगर मान लीजिए कि अगर सी पे नहीं आ रहा है लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपको टी पे दिख रहा है, टी पे कोई पिंक लाइन दिख रही है या फिर दोनों में कहीं पर पिंक लाइन दिख भी नहीं रही है, इसका मतलब ये है कि आपका जो टेस्ट करने का तरीका है वो गलत है, आप इनवैलिड टेस्ट किए हो। और अगर मान लीजिए कि ये टी पे हल्की सी पिंक लाइन दिखती है तो इसका मतलब ये है कि जितना ज़रूरत है हार्मोन लेवल, यानी कि एच सी जी हार्मोन का जितना ज़रूरत है उतना हार्मोन अभी तक नहीं है। तो आप कुछ एक दो दिन वेट कीजिए और फिर दोबारा वापस आप टेस्ट कर सकते हो। अब सवाल है कि ये कभी टेस्ट करना चाहिए, इसका क्या है, तो ज़रा ध्यान से ज़रा सोचो। देखो एग रिलीज कब हुआ था, फोर्टीन्थ डे को रिलीज हुआ था। फोर्टीन्थ डे को रिलीज हो गया तो बाद में फिफ्टीन से लेके almost twenty one twenty two days जब हो रहा था तब यहाँ पर ये, ये ब्लास्टोसिस्ट इस एंडोमेट्रियम में इम्प्लांट हो गया और आठवें दिन वो रिलीज किया। तो ज़रा सोचो फोर्टीन के बाद आप आठ दिन पकड़ लीजिए, तो आठवें दिन यहाँ से एच सी जी हार्मोन रिलीज होगा। इससे क्या पता चलता है कि कंफर्म प्रेग्नेंट है। अब सोचो आठ दिन मतलब देखो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सॉरी आठ यहाँ पर हो रहा है, यानी कि ट्वेंटी टू यानी ट्वेंटी सेकेंड डे को यहाँ से क्या रिलीज हो रहा है, एच सी जी रिलीज हो रहा है। उसके बाद के दिन अगर आप टेस्ट करते हो तो आपको पता चल जाएगा कि प्रेग्नेंट है या नहीं है। अब जरा सोचो कैसे पता करें फिर इसके लिए, तो देखिए आपको पता है कि आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल का टाइम पीरियड कितना है, अट्ठाईस डेज का। तो आपको ये पता है कि पहला पीरियड कब आया है वो आपको पता है। उसके बाद आप काउंट कर लीजिए बाईस या तेईस उस दिन के बाद आप चेक करो तो आपको पता चलेगा कि प्रेग्नेंट है या नहीं है।
समझ में आएगा। या फिर अगर आपको मान लीजिए उनतीस डे को दूसरा पीरियड आना चाहिए, यानी कि दूसरा मेंस्ट्रुएशन आना चाहिए, अगर उनतीस डे को दूसरा पीरियड नहीं आया यानी कि दूसरा मेंस्ट्रुएशन नहीं हुआ, तो इसका मतलब ये कि प्रेग्नेंट है। या फिर दूसरा ऐसा दूसरा ये वजह नहीं है, दूसरा रीज़न भी हो सकता है, कुछ टेंशन stress का वो भी वजह हो सकता है, बट एक बार चेक कर लेना चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप डॉक्टर से मिलिए और उससे आप कंसल्ट करो, आपको प्रॉपर टेस्ट पता चल जाएगा। ज़रूरी नहीं कि हर बार मेंस्ट्रुअल साइकिल हर महीने के फर्स्ट डे से स्टार्ट होता है, ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी दिन अगर वो मेंस्ट्रुएशन आ जाता है तो वहीं से आपको डेज काउंट करनी होती है और फिर आपको अगला जो पीरियड आता है उसके हिसाब से आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल समझ में आ जाता है। अब मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि इस पूरे लेक्चर को डिटेल में समझने से पहले आप इससे पहले के मेंस्ट्रुअल साइकिल और फर्टिलाइजेशन इन दोनों लेक्चर को प्लीज़ देख लीजिए, आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अगले लेक्चर में ज़रूर मिलूंगा और तब तक के लिए जय हिंद।